ननी परी अराध्या बच्चन के साथ रिशी कपूर की दर्द भरे पोष्ट सामने आया है इश्वर्या ने वीटी अपनी अराध्या और रिशी कपूर को गले लगा कर किस तरह से विदाई देते वे अराध्या की तरफ से रिशी कपूर को मिल रहे शद्धांजली का दर्द बया किया है यह हम आपको अब तस्वीर पोश्ट के जरिये नहीं बलकि साथ साथ में इन तस्वीरों के जरिये बया करेंगे यह बाकई में तस्वीरे देख आब रोप पड़ेंगे रिशी कपूर अराध्या को बहुत जादा गहरा प्यार देते थे अपने घर की लाडली परी की तरह, अपनी नातिन की तरह, लिधिमा की बेटी की तरह एश्वरया की वेटी को भी प्यार देते थे रिशी कपूर उनका यही अंदास जो था खुले मिजास की रिशी कपूर का यही एक खास अंदास था जिससे बहुत जादा एश्वरया उनके दिल के करीब आई थी एश्वरया की वेटी अराध्या को अपनी गोद में बिठा कर किस तरह से खुब खुश होते थे रिशी कपूर कैसे उनसे मिलने के बाद एक दादा जी या फिर एक नाना जी की तरह अपने फर्ज को अदा करते थे रिशी कपूर आप देखे सकते हैं रिशी कपूर को लेकर हम बात कर रहे हैं यहां पर उनके अंतिम समय की जो बिलकुल अकेले पर गए थे और समय तो खास तोर पर बच्चों के साथ रहकर कोई भी शक्सियत जिन्दगी जीने के और इच्छा को जगा देता है लेकिन रिशी कपूर कुटजा नजनी क्या हुआ कि वो अच्छानक जिन्दगी से हार मानकर हमेशा के लिए सो जाने के लिए तयार हो गये रिशी कपूर दो साल से जिस बिमारी से रह रहे थे जिस बिमारी ने आज उन्हें बिलकुल अकेला कर दिया है नेक्स तना इन्हें लूमसे रपते कर वोट